तो स्वागत है हंसते मुस्कुराते और बहुत बहुत पॉजिटिव लोगों का इस यूट्यूब चैनल पे। आज बनाएंगे no onion no garlic pavbhaji, जिसके लिए ली गई है बहुत सारी सब्जियां और जो अवेलेबल है ना वो ले लीजिए, काट लीजिए, धो लीजिए और इसको एक गिलास पानी के साथ उबलने चढ़ा देंगे। इसके बाद लेंगे तीन बड़े टमाटर और कुछ लाल सूखी मिर्चें, जिन्हें हम ग्राइंडर में पेस्ट बना लेंगे। अब आइए पाव की भाजी बनाते हैं। तो भाजी बनाने के लिए ना एक पैन गरम करेंगे, जिसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे और गरम करेंगे। आप चाहें ना तो बटर और तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच हींग और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जिसे बड़ा अच्छा सुर्ख रंग देगा। इसके बाद इसमें बनाया गया टमाटर और लाल मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। इसके बाद डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक और डालेंगे चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, कुछ कसूरी मेथी सूखी हुई और एक बड़ा चम्मच pavbhaji मसाला। इन सभी मसालों को डाल के ना अच्छे से हिलाएंगे, चलाएंगे और कम आंच में ना भूनते जाएंगे। तो क्या करेंगे ना, इस, इस स्टेज पे ना हमारा जो पेस्ट होगा ना थोड़ा सा लिक्विड ही होगा, पर वेले हैं जी, चलने दो। अब इसमें क्या होगा, हम जो उबली हुई हमारी सब्जियां होंगी ना, जिसे हमें केवल पानी डाल करके उबालना है, वो डाल देंगे। तो अच्छे से हमारी सब्जियां उबल गई हैं और इसमें हम डाल देंगे। अब भाजी मैशर की हेल्प लेंगे और करेंगे दम लगा के हईशा। जी हाँ, इसको घोट घोट के घोट घोट के बिल्कुल बारीक कर देना है, जब तक आपकी उबली हुई सब्जियां के बिल्कुल भी दाने ना दिखें। ठीक है, आप चाहें तो मोटा दरदरा भी इसको ग्राइंड कर लीजिए, बट यहाँ पे ना भाजी बिल्कुल पेस्ट जैसी ही अच्छी लगती है। तो आप देखिए कुछ इस तरीके से आप अपनी जो भाजी है ना वो मसालों के साथ अच्छे से मैश कर लीजिएगा। ठीक है, अब आप देख सकते हो हमारी भाजी कितनी प्यारी, बड़ी टेस्टी सी लग रही है। अब आती है इसमें मक्खन डालने की मस्का। तो इसमें ना मैंने होम मेड वाइट बटर डाला है, आप चाहें तो रेडीमेड भी डाल दीजिएगा, एब्सोल्युटली नो चिंता की बात। ठीक है, अब इसमें दो चम्मच हम वाइट बटर डालेंगे और बटर डालने के बाद इसे भाजी में ना इकसार करेंगे और वही दम लगा के हईशा। जी हाँ, अच्छे से इसे हिलाइए, मिलाइए, चलाइए जब तक बटर ना सब्जियों के साथ इकसार ना हो जाए। ठीक है, अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए और पाँच मिनट के लिए ना कवर करके कुक करेंगे। ठीक है जी, तो लीजिए पाँच मिनट बाद ना हमारी भाजी बिल्कुल बिल्कुल तैयार है। ठीक है, अब चूँकि हम बना रहे हैं पनीर cheesepavbhaji, no onion no garlic bracket में, <laughs> तो इसमें ना हम पनीर के क्यूब जो है ना वो कैड ऐड कर लेंगे और आप चाहें ना तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे क्यूब्स करे हैं और इसमें ऐड कर दिया है। तो देखिए हमारी जो भाव पाव की जो भाजी है ना बिल्कुल बिल्कुल रेडी है। ठीक है, देख सकते हैं बड़ी प्यारी इतनी सुंदर सी pavbhaji, बड़ी टेस्टी है। काश ना आपको खुशबू और टेस्ट मैं इसका चेक करा पाती। <laughs> पर नो डाउट आप खुद बना के खाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये जो सब्ज़ी है ना, ये pavbhaji वाली नो onion नो garlic के भी इस विधि से कैसे बनी। तो ठीक है, हमारी जो भाजी है ना बिल्कुल रेडी है। आइए अब पाव तैयार करते हैं। तो इसके लिए भाई एक चम्मच हम पाव लेंगे और एक चम्मच पाव लेंगे, नहीं नहीं, हम एक चम्मच बटर <laughs> लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा ना क्या करेंगे, pavbhaji मसाला डाल देंगे, अच्छे से इसे रोल आउट करेंगे और ना दोनों तरफ से हम अपनी इच्छा अनुसार, श्रद्धा अनुसार वाइट बटर लगा कर ना करारा क्रिस्पी पाव सेक कर बिल्कुल तैयार कर लेंगे कुछ इस तरीके से। ठीक है, अब ये भाजी आप अगर इस स्टाइल से बनाओगे ना तो आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि इसमें onion नहीं है या गार्लिक नहीं है, इतनी यम बनेगी। ठीक है जी, तो देख सकते हैं हमारे खस्ता पाव बिल्कुल तैयार है। आप चाहे तो और करारा कर लीजिएगा। और लीजिए अब ना बिल्कुल रेडी है, अब इसे सर्व करते हैं। तो आइए इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो रेडी है हमारी भाजी, तो जिसमें हमारा चीज़ लेफ़्ट रह गया था क्योंकि हमारी cheesepaneerpavbhaji थी। ठीक है, तो एक क्यूब चीज़ ना इसमें कद्दूकस कर लेंगे और बाकी आप देख सकते हैं चीज़ डालने के बाद बहुत बहुत यम लग रहा है, पानी ना मुंह से नहीं रुक रहा। एक बार ज़रूर बनाइएगा।